ओम शांति। सुनते हैं आज की रात्रि कहानी। कहानी का शीर्षक है, जैसी करनी वैसा फल, आज नहीं तो मिलेगा कल। एक गांव के एक जमींदार ठाकुर बहुत वर्षों से बीमार थे। इलाज करवाते हुए कोई डॉक्टर, कोई वैद्य नहीं छोड़ा उन्होंने। टोने टोटके करने वाला नहीं छोड़ा, लेकिन कहीं से भी थोड़ा सा भी आराम नहीं आया। एक संत जी गांव में आए। उनके दर्शन करने वो जमींदार भी वहां गया और उन्हें प्रणाम किया। उसने बहुत दुखी मन से कहा, महात्मा जी, मैं इस गांव का जमींदार हूँ, सैकड़ों बीघे जमीन है। इतना सब कुछ होने के बावजूद मुझे एक लाइलाज रोग है जो कहीं से भी ठीक नहीं हो रहा है। महात्मा जी ने पूछा, भाई क्या रोग है आपको? मुझे पूरे शरीर में बहुत जलन होती है जो बर्दाश्त नहीं होती। ऐसा लगता है मेरी प्राण ही निकल जाएंगे। आप कुछ मेहरबानी करो महात्मा जी। बाबा ने आंख बंद कर ली और शांत बैठ गए। थोड़ी देर बाद बोले, बुरा तो नहीं मानोगे, एक बात पूछूं? नहीं महाराज, पूछिए। तुमने कभी किसी का दिल इतना ज़्यादा तो नहीं दुखाया कि उसने तुम्हें जी भर के बद्दुआ दी हो, जिसका दंड आज तुम भोग रहे हो? तुम्हारे दुख देने से वो इतना अधिक दुखी हुआ हो जो जिसके कारण आज तुम इतनी पीड़ा झेल रहे हो। नहीं बाबा, जहाँ तक मुझे याद है मैंने तो कभी किसी का दिल नहीं दुखाया। याद करो और सोचो, कभी किसी का हक तो नहीं छीना, किसी के पीठ में छुरा तो नहीं मारा, किसी की रोजी रोटी तो नहीं छीनी, किसी का हिस्सा जबरदस्ती तुमने खुद तो नहीं संभाला हुआ है। महात्मा जी की बात पूरी होने पर वो खामोश खामोश और शर्मसार होकर बोला, जी मेरी एक विधवा भाभी है जो इस वक्त अपने मायके में रहती है। वो ज़मीन में से अपना हिस्सा मांगती थी। यह सोचकर मैंने उसे कुछ भी नहीं दिया कि कल को ये सब अपने भाइयों को दे ही दे देगी, तो इसका क्या पता। बाबा ने कहा, आज से ही उसे हर महीने सौ रुपये भेजने शुरू करो। यह उस समय की बात है जब सौ रुपये में पूरा परिवार पल जाता था। उसने कुछ रुपए भेजना शुरू कर दिया। दो तीन हफ्तों के बाद उसने बाबा से आकर कहा, जी मैं पचहत्तर प्रतिशत ठीक हूँ। महात्मा जी ने सोचा कि इसे तो पूरा ठीक होना चाहिए था, ऐसा क्यों नहीं हुआ। उससे पूछा, तुम कितने रुपए भेजते हो? जी पचहत्तर रुपये हर महीने भेजता हूँ। इस कारण इसी कारण तेरा रोग पूरी तरह ठीक नहीं हुआ। संत जी ने कहा, उसका पूरा हक उसे इज्जत से बुलाकर दे दो। वो अपने पैसे को जैसे मर्जी खर्च करे, अपनी ज़मीन जिसे चाहे उसे दे दे। यह उसकी मिल्कियत है, इसमें तुम्हारा कोई दखल नहीं है। जानते हो वो कितनी रोती रहती है, जलती रही होगी, तभी तो आपको इतनी जलन हो रही है। ज़रा सोचो, मरने के बाद हमारे साथ क्या जाएगा। ज़मींदार को बहुत पछतावा हुआ। उसने फ़ौरन ही अपनी विधवा भाभी और उसके भाइयों को बुलाकर सारे गांव के सामने उसकी ज़मीन, उसके हक का पैसा उसे दे दिया और हाथ जोड़कर अपने जुल्मों की माफ़ी मांगी। उसकी भाभी ने उसे माफ़ कर दिया और उसके परिवार को खूब आशीर्वाद दिए। ज़मींदार का रोग शीघ्र ही ठीक हो गया। अगर आपको भी ऐसा कोई असाध्य रोग है तो ज़रूर सोचना, कहीं मैंने किसी का हक तो नहीं छीना है, किसी की पीठ में छुरा तो नहीं भोंपा है, किसी का इतना दिल तो नहीं दुखाया हो कि वो बेचारा इतना बेबस था कि तुम्हारे सामने कुछ कहने की हिम्मत भी ना कर सका, लेकिन उस बेचारे के दिल से आहें निकली होंगी जो आपके अंदर रोग पैदा कर रही है, जलन पैदा कर रही है। याद रखो, परमात्मा की लाठी बिल्कुल बेआवाज़ है। अच्छा, ओम शांति।